ये टेबल है, इस टेबल पर एक है भी चेन है, इस टाइब से, अब जो चेन की टोटल लेंथ है, उसको मैं L माल लेता हूँ, टोटल लेंथ यहां से लेके यहां तक चेन की लेंथ L है, और यहां नीचे जो लटका हुआ लेंथ है, उसको मैं Y माल लेता हूँ, यह कितना हो ज जाएगा question समझ ना question समझा देता हूँ l minus y अब देखो जो मैं y की value बढ़ाऊंगा जैसे जैसे मैं y बढ़ाऊंगा ऐसा समय आ जाएगा chain sleeping करना इस्टार्ट कर देगा ठीक है sleep करके नीची आ जाएगा इसका मतलब है हुआ एक खास y के लिए एक maximum y के लिए में यह equilibrium में रहेगा तो हम लोगों को निकालना है maximum fraction of length chain that can hang over the edge यह maximum y कितना रखा जा सकता जिससे यह equilibrium maintain हो यह नीचे नहीं उससे जादा करोगे तो नीचे आ जाएगा इसका मतलब हुआ कि इस chain को रोक कौन रहा है इस chain को इधर की direction में friction रोक रहा है ठीक है मान लो यह maximum length है वाई ठीक है तो अगर यह maximum length है वाई तो यह maximum for इस point इस point पे यह connected है ना chain एक ही है तो chain एक ही है तो यहां यहां जो tension develop होगा वो इसमें transfer हो जाएगा chain एक पुली वाला system नहीं ऐसे पढ़ेते string वाला यहां tension T है तो इधर भी tension T होगा ठीक है यहां एक blog रखा हुगा है यह एक blog रखा हुगा है तो यह blog बढ़ाओगे तो यह blog नीचे आ जाएगा एक special एक special समझे ना एक special mask के लिए यहां पे रेस्ट में था question किये तो उसी तरह से एक special weight mg एक खास weight के लिए यह इसको balance कर लेगा ठीक है क्योंकि यह connected है connected है तो tension uniform है समझे ना चलो तो इसका मतले बेवगा कि अगर यह चोटे से पार्ट को देखोगे इस चोटे से पार्ट में तो इस पे friction इधर की direction में लगा और इस point पर इस वेट डबलू है वह उधर लग रहा है जिससे यह किच रहा नीचे तो अगर वेट डबलू के equal है तक तक equilibrium maintain है तो वेट डबलू कितना है वेट डबलू निकाल लो यह hanging part का weight mg अब यह हम हमें पता नहीं इसका तो constant कर लेते हैं mass per unit length और इसकी length y multiplied by g mass per unit length नहीं quantity define कर लेते हैं और उस length से multiply करते हैं तो इसमें हमें पता चाहिए कितना वेट है और यह इस पर normal उपर लगेगा mg इस पर normal ऊपर लगेगा और mg नीचे लगेगा तो इसका मतलब हुया कि friction की value आ जाएगी हुआ जाएगी mu 1 और mu is equal to m और normal की value मालब है m double dash g यह जो mass है उसमें m double dash अब इसके लिए भी mass per unit length वाला concept लगा दो तो mu mass per unit length और इसका length है l minus y that is multiplied by g है न बैं एक centimeter में अगर हमें length mass per unit length का क्या मतलब है mass per unit length का मतलब है एक centimeter, एक meter, एक kilometer में कितना mass है ठीक है तो अगर एक centimeter में मुझे mass पता तो 5 centimeter में 5 से multiply कर दूँगा तो y तो कर रहे हैं हम लोग ठीक है चलो अब इन दोनों को equate कर दिया जाए तो y की value आ जाएगी ठीक है तो इन दोनों को equate कर दिया जाए यह weight और यह friction तो इन दोनों को equate कर दिया जाए तो mass per unit length yz that is equal to mu mass per unit length और mass per unit length और यह आ जाएगा zl minus y इसका मतलब है हुआ mass per unit ने यह सब खतम हो गया और जी ने जी को खतम कर दिया तो y is equal to mu यल और minus mu y तो y की जो value आ जाएगी y जो mu y upon 1 plus mu के equal आ जाएगी अब mu की value दिया होगा यहाँ पे 0.25 तो 0.25 mu है और length कितना है परसेंटेज निकालना है तो 0.25 इसका मतलब है परसेंटेज निकालना है तो y upon l multiplied by 100 0.25 और यह 1.25 और multiplied by 100 तो point ने point को कतम कर दिया थे 1.5 मतलब है आ जाएगा 20% percentage निकालना है आता न सबको तो यह आ जाएगा 20% मतलब इस chain में अगर 20% से जादा length रखोगे तो यह नीचे आ जाएगा और अगर कम रखोगे तो बढ़िया अच्छी बात है जाएगा 2.0 को